कितने महीने की दवाई से आपका ये Liver की गांठ, Liver का इन्फेक्शन और Liver की सूजन खत्म हो गई?
मुझे तीन महीने हुए जी।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Himanshu Bhatt. हमारे खराब लाइफस्टाइल के वजह से आजकल Fatty Liver, Liver में स्वेलिंग और Liver इन्फेक्शन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन है। पैसा खर्च करने के बाद भी, कई दवाइयां खाने के बावजूद भी हमें सॉल्यूशन नहीं मिल पाता है और ये प्रॉब्लम कई बार और ज़्यादा बढ़कर हमें अलग अलग हेल्थ इशू दे जाती है। लेकिन दी हेल्थ शो में आज हमारे साथ है चन्द्रभान जी, जिनके Liver में गांठ थी, Liver में इन्फेक्शन भी था और Liver में स्वेलिंग भी थी, जिस वजह से इन्हें Liver के इशू के साथ साथ Constipation, इंडाइजेशन और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी रहती थी और यहाँ Liver में इनके काफ़ी दर्द भी रहता था। हॉस्पिटल में कई जगह ट्रीटमेंट लिया लेकिन आराम नहीं हुआ, तो उसके बाद इन्हें आयुर्वेद से आराम हुआ है और अब इनके Liver की गांठ पूरी तरह से ठीक हो चुकी है। तो दी हेल्थ शो में आज हम चन्द्रभान जी से जानेंगे कि कैसे इन्होंने ट्रीटमेंट लिया, क्या इन्होंने परहेज किया कि इनका नेचुरली आयुर्वेद से Liver की प्रॉब्लम एकदम ठीक हो गई जो और जगह नहीं हो पा रही थी। चन्द्रभान जी, आपको मेरा प्रणाम और स्वागत है आपका।
नमस्कार साहब।
आपको Liver की प्रॉब्लम कब से थी?
ये तीन महीने पहले से थे जी।
तो तीन महीने पहले आपको पता चला कि ये दिक्कत है आपको।
जी।
तो जैसे हर किसी को अलग अलग लक्षण आते हैं जब Liver में दिक्कत होती है, आपको क्या लक्षण महसूस होते थे?
मेरे दर्द होता था जी।
अच्छा, Liver के पास आसपास यहाँ दर्द होता था, दबाने पे या बिना दबाए?
हाँ जी। बगैर दबाव भी और छूने से बहुत दुख होता।
अच्छा, छूने से दुखता था।
हाँ जी।
तो Liver के साथ साथ फिर आपको क्या पेट की भी कोई प्रॉब्लम थी क्या?
पेट में गैस बनता था, लैट्रिन साफ़ नहीं होती थी।
अच्छा, कब्ज भी रहता था, गैस भी रहती थी।
हाँ जी।
आप कितने टाइम पहले फिर डॉक्टर के पास गए? जब आपको ये दर्द होता था तो उसके पास आप डॉक्टर को दिखाने गए होंगे, तो कहाँ गए थे आप डॉक्टर को दिखाने, किस जगह?
जी। शुरू में बिजनौर गया था जी।
अच्छा, बिजनौर में ही। तो कितने टाइम आपका वहाँ एलोपैथी में इलाज चला?
जी। वहाँ चला चौदह दिन तक भर्ती रहा जी मैं।
चौदह दिन तक हॉस्पिटल में भर्ती रहे आप और
जी। वहाँ से कुछ आराम नहीं लगा।
तो कोई आराम नहीं हुआ।
नहीं जी।
कितना खर्चा आ गया था वहाँ पे आपका?
वो तो डेढ़ दो लाख रुपए का लग गया जी मेरा।
अच्छा, डेढ़ दो लाख रुपए लग गया था और कोई आराम भी नहीं हो रहा था।
हाँ जी। कोई आराम नहीं हुआ था।
तो फिर आपको ये आयुर्वेद के ट्रीटमेंट के बारे में कैसे पता चला?
बस गांव का लड़का था एक, उन्होंने बताया मुझसे कि तुम कनखल में वैद्य के पास जाओ, दीपक वैद्य के।
हम्म अच्छा, कनखल में दीपक वैद्य जी के पास।
जी।
तो जब आप दीपक वैद्य जी के पास आए, आपने सारी रिपोर्ट दिखाई होगी, तो रिपोर्ट के बेस पर उन्होंने आपको दवाई दी होगी।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जब यहाँ वैद्य जी के पास आप आए, कितने महीने की दवाई से आपका ये Liver की गांठ, Liver का इन्फेक्शन और Liver की सूजन खत्म हो गई?
मुझे तीन महीने हुए जी।
तो तीन महीने की दवाई से सब ठीक हो गया।
तीन महीने दवाई खाई मैंने।
हम्म।
आ, कल मैंने अल्ट्रासाउंड कराया, आज यहाँ पे आया तो नॉर्मल आ गई।
अच्छा, अल्ट्रासाउंड अब नॉर्मल आया है।
हाँ जी।
आप जब वैद्य जी के पास पहली बार आए थे तीन महीने पहले, तो यहाँ से ले जाने के बाद आयुर्वेदिक दवाई का असर कितने दिन में दिखना शुरू हो गया था?
जी। एक हफ्ते में।
एक हफ्ते में आयुर्वेद का असर दिखना शुरू, क्योंकि देखिए कई लोग होते हैं जो कहते हैं कि आयुर्वेद लंबे समय में असर दिखाता है, लेकिन आपको एक हफ्ते में असर दिखाया।
हाँ जी। जी। मुझे एक हफ्ते में लगा।
हम्म तो देखिए Liver की जब समस्या होती है ना, तो उसके पीछे कहीं ना कहीं हमारा खान पान भी जुड़ा होता है, हमारी लाइफस्टाइल भी जुड़ी होती है।
जी।
तो आपने Liver की समस्या को दूर करने के लिए खान पान में किस तरह का परहेज किया?
बस खटाई मिठाई नहीं खाई और तला हुआ भोजन नहीं खाया।
अच्छा, खट्टा छोड़ दिया, मीठा छोड़ दिया और आपने तला भुना भी छोड़ दिया।
हाँ। हाँ जी। जी।
तो खाते क्या थे फिर आप?
बस जैसे कि पपीते की सब्ज़ी, तोरी की सब्ज़ी जी, और दूध अगर पीना तो पका कर मलाई तारने के बाद पीना।
हाँ। अच्छा। अच्छा, मलाई ताड़ने के बाद दूध पीते थे आप।
हाँ जी, पत्ती लगा कर।
अच्छा, वैसे तो देखिए आप एक मजदूर हैं, ठीक है, और लोगों को कहते हैं कि जब कोई बीमारी है तो आपको फिजिकल वर्क करना है, यो मतलब एक्सरसाइज करनी है, और आपको तो पूरे दिन ही फिजिकल वर्क हो जाता है, तो एक मदद आपको उससे भी मिल गई होगी।
जी। जी। बस जी मुझे तो पूरे दिन का काम था। हाँ जी।
तो आपको क्या लगता है कि क्या आयुर्वेद से लोग ठीक हो सकते हैं?
बस मुझे तो लग रहा है कि मैं तो ठीक हो गया।
तो अब क्या, अब जो आपके Liver में यहाँ अब तो नहीं होता दर्द?
दर्द Liver में नहीं होता, पित्त की थैली में दुखन होती है।
तो पित्त की थैली में होती है, तो क्या आपने उसका भी कुछ कराया?
जी। उसका कुछ अभी नहीं कराया, इन्होंने बोला कि दवाई खाओ और अभी
अच्छा, आपने वैद्य जी को पहले बताया था कि पित्त की थैली में दर्द होता है?
आज बताया।
अच्छा, आज बताया, पहले केवल Liver के बारे में ही बताया था।
हाँ जी।
तो अब ना तो दबाने पे दर्द होता है ना बिना दबाए, और खाना अब पचता है?
ना जी, अब खाना कुछ पच रहा, अब आज जो कमी थी वो उन्होंने दवाई दे दी मुझे,
अच्छा, और जो आप कहते थे कि आपको लैट्रिन खुलकर नहीं होती है, खुल के आई, मतलब आपका Liver की दिक्कत अब बिल्कुल ठीक हो चुकी है।
खुल का आई। हाँ जी। Liver की दिक्कत नहीं है इस टाइम मुझे,
तो इससे आपको कैसा आराम महसूस हुआ?
बस मुझे तो पूरा आराम है जी।
तो जैसे पहले क्या होता था कि Liver की दिक्कत की वजह से क्या शरीर में ऊर्जा की कमी रहती थी?
उठ जाए क्या चलने फिरने को मन नहीं कर रहा था, दिमाग में टेंशन सी रहती थी, कुछ काम करना नहीं था, थोड़ा बहुत नू कर लिया नहीं तो मन नहीं कर रहा था।
अच्छा। अच्छा, और जब हमारे Liver में दिक्कत होती है ना, तो हमारा जैसे हर गाड़ी में एक इंजन होता है, उसी तरह से हमारी बॉडी में Liver भी है।
जी। जी। Liver
तो जब Liver की दिक्कत होती है तो थकान हो जाती है जल्दी, हमारा स्टेमिना, हमारी ऊर्जा सब कम होने लगती है, धीरे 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 हमारे और ऑर्गन भी डैमेज होने लगते हैं। तो क्या आपकी को थकान भी जल्दी आती थी, क्योंकि आप पूरे दिन मजदूरी करते थे, तो क्या उस टाइम पे आप थकते थे जल्दी?
कमजोरी बहुत दिखाई देती थी।
अच्छा, कमजोरी दिखाई, और काम में फिर इसलिए मन नहीं लगता था।
हाँ, काम हो ही नहीं था ज़्यादा काम।
अब भूख?
भूख कम लगती।
भूख और अब कैसी लगती है भूख?
अब बहुत लगो।
अब बहुत लगती है, बढ़ गई, पचता भी है।
हाँ बढ़ गई। हाँ।
और अब शरीर में ऊर्जा कैसी है? अब काम में मन लगता है?
अब काम को करने को जी करा।
जी करता है अब।
सही बात है, जी करता है जी।
जी, तो फिर आप आ, लोगों से क्या कहना चाहेंगे जो लोग Liver के लिए अलग अलग दवाइयाँ खाते हैं और कहते हैं कि आयुर्वेद से जल्दी आराम नहीं होता है इसलिए वो दूसरी दवाइयाँ खाते हैं, तो उनको आप क्या कहना चाहेंगे अपने अनुभव के आधार पर?
मैं तो ये कहना चाहूँगा जी, देसी दवाई खानी चाहिए, जो आयुर्वेदिक दवाई है, यो बढ़िया दवाई है।
हम्म। और डॉक्टर एक अच्छा होना चाहिए आयुर्वेदिक, तभी वो दवाई सूट भी करेगी आपको।
मैं तो दीपक वैद से बढ़िया डॉक्टर नहीं समझता जी, मैं ईमानदारी की बोल रहा बिल्कुल।
जी, एक प्रश्न आपसे करना चाहूँगा।
जी।
आपने कहा था कि जब आपने इससे पहले हॉस्पिटल में एडमिट हुए थे, आपने वहाँ पे इलाज लिया तो आपके डेढ़ दो लाख रुपए खर्च हो गए थे, लेकिन आराम नहीं हुआ था।
जी। जी। वहाँ से आराम नहीं हुआ था जी।
लेकिन जब आपने आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लिया दीपक जी वैद्य जी के पास, यहाँ पे कितना खर्चा आपका आया? क्या यहाँ पे ज़्यादा खर्चा आया या इससे पहले ज़्यादा खर्चा आया था डॉक्टर के पास हॉस्पिटल में?
हूँ बिजनौर ज़्यादा खर्चा आया था।
अच्छा,
यहाँ तो सोलह सौ अस्सी रुपये की एक महीने की दवाई थी जी।
लगभग लगभग चार हजार रुपये या पाँच हजार रुपये में आपका तीन महीने की दवाई से बिल्कुल ठीक हो गया Liver.
हाँ जी, बिल्कुल ठीक हो गया जी मैं।
तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद चन्द्रभान जी कि आपने अपना अनुभव हमारे साथ साझा किया, ताकि और लोगों को भी ना मदद मिल सके अपने Liver को ठीक करने के लिए और अपने लाइफस्टाइल को सुधार कर आयुर्वेद की तरफ वो जुड़े, ताकि उनका खर्चा भी ज़्यादा ना हो और बीमारी भी उनकी जड़ से मिट जाए।
जी। हाँ जी।
तो उम्मीद करते हैं चन्द्रभान जी से आपने काफ़ी कुछ जाना होगा कि आयुर्वेद से भी जल्दी असर हो सकता है हमारी बीमारियों को ठीक करने में। जिन वैद्य जी से चन्द्रभान जी ने अपने Liver की इन्फेक्शन का, गांठ का और Liver के सूजन का इलाज करवाया था, उन दीपक वैद्य जी से आप भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। वैद्य जी का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा, जहां से आप उनसे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी बीमारी है और आप चाहते हैं आपकी बीमारी का आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट आपको मिले, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि किस बीमारी का आप समाधान चाहते हैं, तो हम कोशिश करेंगे अलग-अलग आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक डॉक्टर के साथ आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपको दे, ताकि आप नेचुरली आयुर्वेद के माध्यम से इलनेस से वेलनेस की तरफ बढ़ सके। धन्यवाद। धन्यवाद चन्द्रभान जी।
धन्यवाद।